उसमें ये बनाया था कि हर व्यक्ति मतलब ये कि छोटा थोक मतलब ये कि थोक व्यापारी इतने कर मतलब इतने कुंटल लिमिट लिमिट की थी तो थी, परंतु इन्होंने तीसरे कानून में क्या काम करा, इन्होंने ये काम करा कि उसकी सीमा समाप्त कर दी।
अच्छा अच्छा, वो लिमिट लिमिट असीमित भंडारण की। अरे तो अब तीसरे कानून की बात क्या करनी, तीनों को तो रद्द कर दिया।
अरे कहाँ कहाँ रद्द कर दिया ये? फिर सुनो, मेरे यहाँ जो है अभी अभी वो बना है उसी का आधार पर बन रहा है। ये ये फिर घुमाए फिराए के इसी को लाएंगे। इनका क्या है देखिए, दलहन, दलहन, अनाज, दलहन, तिलहन, तीनों चीज आ गई, और आलू और प्याज।
पहले आप सुनिए,
ये सारी चीज को ये ये चाहती है सरकार, ये सिर्फ हिंदुस्तान के दो चार आदमियों पे ही सीमित आ जाए।
दलहन, तिलहन, अनाज, आलू प्याज
अनाज और आलू प्याज है जी। अब है क्या, ये मैं आपको अवगत कराऊं कि ये congress ने भी सन सड़सठ में वो चलाया था। इसी जो आज भाजपा, इसी जनसंघ ने इसका विरोध करके क्या करा कि जगह जगह पर फार्म होंगे, कहीं झोपड़ी पावे ना, और बिन बाबू की आज्ञा के तू साग तलक भी खावे ना। परंतु अब क्या होएगा, इस जो मोदी जी ला रहे हैं, जगह जगह पर मॉडल टाउन मॉडल शॉप होंगे और कहीं दुकान पावे ना, और बिन बाबू की आज्ञा के तू मूंगफली भी खावे ना, क्योंकि मूंगफली भी तिलहन में आ गई। सब पे गुंडली मार के बैठ जाएंगे ये, है जी, सब गुंडली मार के बैठ जाएंगे, है जी।
ये तो टांग उठा के बात करने लगे।
तो ये जी है, ये है कि जगह जगह पर मॉडल सांप होंगे, कहीं दुकान पावे ना, और बिन बाबू की आज्ञा के तो मूंगफली भी खावे ना, सब पे जो या हाँ जी पूछिए।
एक बात बताओ पहले, इस गांव के बारे में मैं इसलिए भी जानता हूँ, ये त्यागियों का गांव है। अभी जो चुनाव 2022 के विधानसभा का हुआ था, भारतीय जनता पार्टी को इस गांव में सबसे ज्यादा, और त्यागियों ने तो मुझे लगता है कि 100% वोट दिया था। ये बताओ,
देखिए, जहाँ तक इसकी बात है, जहाँ तक मैं इसीलिए क्यों कहूँ, यू जी है जो भाजपा सरकार है या भाजपा पार्टी है, यू जानती है, सबको पता है कि ये बाहुबल हिंदुस्तान ये हिंदू तत्व का है। ये हिंदू तत्व की ये भावना को जागृत करके, और ये है कि जो कुछ भी है, ये है कि बस भाई मोदी ही सब कुछ है, मंदिर बन गया, चाहे हमारे मंदिर में पर मंदिर बन गया, जय जयकार है। तो ये हिंदू तत्व की भावना भड़काए के और उसको जो एकजुट करके वो चल जाता है।
चुनाव के समय वो चल जाता।
एक नंबर एक। आप इतिहास उठा लीजिए, आप इतिहास
आप कांग्रेसी हो कि क्या हो, किस पार्टी में? हाँ, किस पार्टी के पहले ही बताओ।
बहुत नहीं नहीं बहुत बढ़िया, हाँ नहीं नहीं ये नहीं बता, ये नहीं बता सकते, ये नहीं बता सकते।
समाजवादी।
नहीं, क्या बताया इन्होंने?
समाजवादी पार्टी।
बिल्कुल गलत कहा इन्होंने, बिल्कुल गलत कहा है।
हाँ
मैं किसी जगह पार्टी किसको कहते हैं, जिस पार्टी का सुनो, सुन लीजिए, जिस पार्टी, जिस पार्टी की सदस्यता ग्रहण करे हुए हो वो पार्टी का सदस्य होता है, पार्टी है।
हाँ,
मेरे पास जी किसी पार्टी की सदस्यता ग्रहण नहीं है कभी।
ये त्यागी जी हैं।
हाँ जी, कभी मैंने करी थी सन पैंसठ में, सन पैंसठ में एक सदस्यता ग्रहण करी थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की, और सन उनहत्तर में मैंने शांति त्यागी को एक बालकपन में चुनाव भी लड़ाया था। जब उस समय था तो दिए दम नु कहना कि दिए बल गए पोत गए, उस जन्म के सन पैंसठ के कौन जाने कैसे। तो मैं इस समय किसी पार्टी का नहीं।
अच्छा एक बात बताओ, आप ये नहीं मानते कि पिछले नौ सालों में मोदी सरकार ने गांव देहात की स्थिति को शौचालयों की दृष्टि से, मकान की दृष्टि से ठीक किया है, लेकिन ये भी बात है कि जो किसान की मौलिक स्थिति है उसमें जिस तरह के परिवर्तन की उम्मीद की जा रही थी शायद वो नहीं हुई है।
बहुत बढ़िया सवाल है आपका। ये शौचालय वौचालय, अरे जब हम अपने बच्चों को ये कि ऐसी बिल्डिंग बना के दे देंगे, है जी, ऐसी बिल्डिंग बना के दे देंगे कि उनको खर्चे ना करनी पड़े, जो वो कमाएंगे फिर तो मखमल के गद्दे बिछावेंगे। अब यही है, इसने इस समय अपने आप को इतना, अपने बच्चों को दोनों को इतना वो कर दिया, जो कमावेंगे वो आज मखमल के गद्दे पर सो, चाहे लैट्रिन में जो है ये कि मखमल के गद्दे बिछा के टट्टी फिरो तो कर दिया। तो ये तो ये इसने कैसे कमाया, सवाल तो इसका है। जो बैठा यो, ये मेरा पोता लगा है वैसे, ये तो ये मेरा पोता लगा, इसने कैसे कमाया, कैसे डेवलप करा, कैसे बाल को पड़ा, समस्या तो हुआ। इसी तरह पीछे जी है जिसको भी जी congress को या मतलब नेहरू में प्रतिक्रिया करते हैं, अरे नेहरू को तो उस समय देश में मतलब स्थिति मिली थी कि सुई बीजा इंग्लैंड से बन के आखिरी, और ये तो कमा कमाए पे बना, ये तो कमा कमाए पे माननीय माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी तो कमी कमाई पे जी आए हैं और कमी कमाई पे ये हैं। अब उस पर ये शौचालय बनवा दिए, तो ये कोई नहीं है। आप रही उसके
आप क्या मानते हैं? चलिए इनका तो आपने सुन लिया।
जी मैं तो वोट मोदी जी को दूंगा, वोट मोदी जी को दूंगा, पर वैसे मेरा मन दुखी है क्योंकि हमने पर के सरसों महंगी हुई, सरसों बोई।
आ?
अब पिछले साल भी की साढ़े सात को, अब के मतलब तेल का आयात कर ले है ज़्यादा। पाँच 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 से भी नीचे है जी।
यही तो गणित है, यही इसी में तो किसान फंस जाता है। पिछली बार क्या हुआ कि सरसों का तेल इतना तेज किया सरसों का दाम, और तेल को ले गए 200 लीटर, 220 तक लीटर।
जी हाँ जी। तो अब की बार
अब इस बार सरसों का तेल दाम भी गिरा दिया और किसानों ने जब ज्यादा सरसों बोई तो सरसों का दाम भी गिरा दिया।
घर घर रखी है जी अभी बेकी ना, अभी पाँच से भी नीचे रेट है। पिछली बार गेहूं महंगा हो गया, गेहूं अब के गेहूं बोया तो अब के इन्होंने जो युद्ध की वजह से अच्छे भाव की उम्मीद ही नहीं, सरकारी रेट पे तो बिका।
इस बार तो गेहूं ठीक बिका, लेकिन
जो यदि बैन ना लगावे गवर्नमेंट, निर्यात पे बैन ना लगाती यूक्रेन युद्ध से, अब के साढ़े तीन हजार तक भी गेहूं के रेट जाते।
अरे बाहर भी बिक रहा था इक्कीस सौ।
और रही गन्ने की बात, गन्ने में तीन साल से कोई वृद्धि नहीं हुई है, जबकि दवाइयाँ, खाद।
अरे गन्ने में तो अभी हुई थी।
अब सुनो मेरी बात, अब मैं कोरोजन की तीन सीसी लेकर आया हूँ, कोरोजन की तीन सीसी लेकर आया हूँ, बयालीस सौ रुपये की है वे एक एकड़ की।
हाँ?
मैं तो केवल एक दवाई की डोज बता रहा हूँ। और यदि आप उसमें, मैं उसे सोच रहा था लाने की, उसमें जीएसटी देखोगे ना तो चार सौ पाँच सौ रुपये की लगभग चार सौ के करीब की जीएसटी है एक सीसी में। तो मतलब खर्चे इतने हैं। दवाई जो है, एक स्प्रे का पैकेट आया करा भरे पे करते एक रे जो साठ रुपये का आया करा, अब मतलब एक सौ बीस तीस के करीब है।
अरे बिजली की बिल भी आ रही है माफ के।
बिजली के बिल की वो है जी, पहली बात तो हमारा हापुड़ डिवीज़न लगता है जहाँ से बिजली घर है, लगभग दस पाँच हज़ार किसान के करीब है इसमें, बड़े बहुत बड़े क्षेत्र में। उनके बिल छः सात हज़ार लाख तक भी है। हमारा खुद, मैं ये चाहता हूँ यदि मेरा बिल का करेक्शन सही हो जाए तो मैं ऑनलाइन अपने घर हर महीने कर सकता हूँ। पर वो जब आठ लाख आ रहा बिल में, और जब तक लगा है आज तक की हमारे पास रसीदें हैं निरंतर वो कर।
आपने ट्यूबवेल पर बिजली का मीटर लगवा?
मीटर जब है ही नहीं थे जी।
अरे कैसे नहीं है, बिना मीटर के चला रहे हो?
बिना मीटर के चला रहे दो सौ रुपये महीने के जाए करे गांव के, अब जब पंद्रह सौ जा रहे हैं घर के।
सुनो तो अब मीटर जब लगाने आ रहे हैं तो आप लोग भगा दे रहे हो, क्यों नहीं लगवा रहे?
कहाँ लगा रहे हैं,
ना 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 क्यों लगवाए?
अरे सब सब भगा रहे हैं।
क्यों लगवा रहे हैं? जब बिल जमा माफ हो जाएंगे और मीटर लगवा लो फिर।
नहीं जरूरत क्या है जब बिल माफ जब जब इन्होंने बिल माफ कर दिया मीटर की जरूरत क्या है?
हाँ?
जब
अरे पता कैसे चले कितना बिजली खर्चा कर रहे हो, कैसे ऐसे है?
नहीं आ, आ, अब तक ये वैसे बिल्कुल अब तक पता ही ना है क्या क्या कर खर्च कर रहे हैं।
अभी तक एक बात बताओ, ये जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो सिंचाई के नलकूप लगे हुए हैं, सिंचाई के लिए जो ट्यूबवेल लगे, सबने पाँच या साढ़े सात हार्स पावर का कनेक्शन लिया है, ठीक है, और सबके मोटर दस हार्स पावर के।
हाँ जी हाँ जी
बोलो
दस के ही हैं जी हमारे।
तो बताओ, कनेक्शन लिया पाँच का।
नहीं दस का ही कनेक्शन है, दस का ही आ, वो बिल दे रहे हैं।
अरे हम जानते हैं, हमें साढ़े सात के कनेक्शन जाते।
नहीं नहीं आ, ऐसा कुछ है नहीं नहीं अब अब ऐसा नहीं है जी।
अब नए मीटर जो लग रहे हैं तो आपको दिक्कत हो रही,
नहीं मीटर क्यों लगवा लें हम जी?
क्यों नहीं लगवाओगे? सरकार को पता कैसे चलेगा कितनी बिजली का खर्चा?
हमें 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 फ्री ना चाहिए, हम तो जो है उसे दे रहे हैं।
ये फिक्स्ड फिक्स्ड रेट।
ए, हाँ फिक्स रेट दे रहे हैं, और बढ़ा दो पर मीटर ना लगे।
हाँ जी मानव जी, मैं मैं इसका मैं करूँ टिप्पणी?
हाँ ए, एक मिनट,
हाँ जी मैं करूँ टिप्पणी?
आप लगवाओ, एक मिनट, आप लगवाओ कि नहीं मीटर?
मीटर लगवाने से फायदा क्या होगा ये बताइए। बिल तो जब भी उतना ही आएगा, बिल तो जब भी भेजेंगे, मीटर लगा लो या कुछ कर लो, है जी, उससे ज़्यादा भेज, भे, भेज सकें।
देखो पहले, अरे बिजली के रेट बढ़ते रहते हैं ना, बढ़ते घटते हैं।
ऐसा है इस गवर्नमेंट से पागल बना रखा पब्लिक का इस गवर्नमेंट ने, और कुछ नहीं है।